हाँ जी, हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। Myself Sandeep Bishnoi, chartered accountant and account officer, आप सबका स्वागत करता हूं मैं OneExam और TeamCA Educational institute के अपने यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप सब जानते हैं, फर्स्ट ग्रेड यानी स्कूल लेक्चरर जो आरपीएससी के द्वारा भर्ती आयोजित की गई थी, उसके अंदर जो आपका कॉमर्स का एग्जाम है वो आज 12 अक्टूबर को संपन्न हुआ है, कंप्लीट हुआ है। तो आज के इस सेशन में मैं क्विकली जो है आप में से काफ़ी लोग जिन्होंने एग्जाम दिया है वो अपने आंसर्स को सही गलत कितना क्या हुआ असेस करना चाहेंगे। तो देखिए, जो चीज़ है वो तो हो चुकी है अब, तो मैं कोशिश करूँगा कि इस सेशन के अंदर क्विकली जो है आपको एक बार आंसर्स बता दूं। मैं ज़्यादा डिटेल में उनके ऊपर डिस्कशन अभी अवॉइड करूंगा, वो हम सेपरेटली और डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी जो प्राइमरीली मेरा ऑब्जेक्टिव है, मकसद है कि मैं आपको एक बार आंसर सारे बता दूं। तो डिस्कस करते हैं एक एक करके, क्विकली मैं आपको आंसर बताता जाता हूं। और दूसरी बात, कुछ दो पाँच दस क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जिनके अंदर आंसर्स जो है वो हो सकता है आरपीएससी कोई अलग व्यू ले ले, ठीक है, या किसी कोई बुक के अंदर कोई दूसरा दे दे रखा हो। दो पांच क्वेश्चन होंगे ऐसे, बट जो कॉमनली जो आंसर्स है वो सारे मैं आपके सामने रखूंगा। तो शुरू करते हैं एक एक करके। सिर्फ जो कॉमर्स के हैं वही क्वेश्चंस करेंगे, मैनेजमेंट और सोशल वो साइकोलॉजी उनके क्वेश्चंस को मैं अवॉइड करूंगा। सबसे पहला ही क्वेश्चन देखते ही बड़ा कंफ्यूजिंग है। India is a developing country due to which following which of following characteristics. Bharat एक डेवलपिंग कंट्री है, विकासशील देश है, इनमें से किन कारणों की वजह से? तो देखिए, फाइव ईयर प्लानिंग सिस्टम, इसका कोई रोल नहीं है। दूसरा, per capita increase increase in food consumption, कि खाना जो प्रति व्यक्ति खाते हैं वो इंक्रीज हो रहा है, इससे कोई मतलब नहीं है। पीछे बचते हैं दो option, decrease in economic backwardness, कि जो हमारी आर्थिक पिछड़ापन है उसके अंदर कमी आई है, और दूसरी बात पर कैपिटा रियल इनकम जो है वो क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, यानी प्रति व्यक्ति आय जो है वो क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो पहले भारत जो है अंडर डेवलप्ड था, अविकसित देश था, अब विकासशील देश है, डेवलपिंग कंट्री है। तो इसमें दोनों घटक है कि हमारी जो आर्थिक पिछड़ापन है वो भी कमी आई है और प्रति व्यक्ति जो रियल इनकम है वो भी बढ़ रही है। हालांकि प्रति व्यक्ति जो रियल इनकम है 2019 प्री कोविड के बाद पोस्ट कोविड में कमी आई है। तो इसका आंसर फोर्थ होना चाहिए, ठीक है। फिर भी मैंने आपको दोनों चीज़ें बता दी कि थर्ड जिन्होंने किया है, अगर किसी ने किया है तो ये भी एक लॉजिकल बात लग रही है, but per capita real income is the most appropriate answer, ठीक है। इस पे मैं एक स्टार लगा देता हूँ ताकि आपको ध्यान रहे किन क्वेश्चंस के अंदर सेकंड व्यू भी हो सकता है, ठीक है।
सेकंड जो है वो अपने से पर्टेन नहीं करता है, मतलब मैनेजमेंट और उससे रिलेटेड। थर्ड, कोऑर्डिनेशन जो है वो करेक्ट आंसर है। Coordination is the essence of management. Management का जो मूल जो एसेंस है वो क्या होता है, कोऑर्डिनेशन। ग्रॉस वर्किंग कैपिटल क्या होती है, तो ग्रॉस और नेट आप जानते हो। ग्रॉस का मतलब होता है जो टोटल करंट असेट होते हैं वो ग्रॉस कहलाता है। उसमें से अगर लाइबिलिटी जो है करंट वो लेस कर दोगे तो नेट जो है वर्किंग कैपिटल आपकी आ जाती है। फिर फिफ्थ क्वेश्चन जो है अपने से पर्टेन नहीं करता है। Sixth question, which function is not included in physical distribution, कि जो किसी सामान का जो फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन है उसका वितरण जो है उसके अंदर कौन सी गतिविधि नहीं है। देखिए स्टोरेज शामिल है, यस, ट्रांसपोर्टेशन भी शामिल है, इन्वेंट्री मैनेजमेंट भी शामिल है, लेकिन मार्केट की जो रिसर्च है वो फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन से संबंधित नहीं है। रिसर्च जो आप करते हो वो फ्यूचर के लिए करते हो, रिसर्च जो है वो अलग पर्पज के लिए करते हो, किसी सामान को पहुंचाने के अंदर रिसर्च का कोई योगदान नहीं है। Therefore correct answer is fourth. Next, cash equivalent में क्या शामिल है? कैश और कैश इक्विवेलेंट दो वर्ड आप देखते हो कैश फ्लो स्टेटमेंट के अंदर, इजी सा क्वेश्चन है। कैश इन हैंड तो कैश हो गया खुद, प्रेफरेंस शेयर आफ्टर वन ईयर तो ये कैश और कैश इक्विवेलेंट नहीं है। अनलिस्टेड कंपनीज ये कैश एंड कैश इक्विवेलेंट नहीं है। कैश इक्विवेलेंट का मतलब जो रेडीली कैश में कन्वर्ट हो जाए। तो जो फोर्थ ऑप्शन है मनी मार्केट के deposit, money market short term के लिए होता है, वेरी शॉर्ट पीरियड, बहुत ही कम समय के लिए, जैसे ट्रेजरी बिल के हो गए तीस दिन के लिए, ओवरनाइट सात दिन के लिए, पंद्रह दिन के लिए डिपॉजिट जो होते हैं वो कैश के इक्विवेलेंट होते हैं। नेक्स्ट, इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट चुनिए। ऑल कॉन्ट्रैक्ट्स आर एग्रीमेंट, सारे जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो एग्रीमेंट होते हैं, बट सारे एग्रीमेंट जो है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते। बिल्कुल सही बात है कि एक एग्रीमेंट जो होता है वही आगे जाके क्या बनता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है। Agreements which are enforceable by law are contracts. तो कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए एग्रीमेंट का होना जरूरी। तो कह सकते हैं कि सारे जो कॉन्ट्रैक्ट है वो क्या होते हैं, एग्रीमेंट तो होते ही होते हैं, बट जरूरी नहीं है सारे एग्रीमेंट जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हो। कुछ जो एग्रीमेंट जो एनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं होते, जो कानून के द्वारा बाध्यकारी नहीं होते, वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनते। तो first statement is correct and second इसका उल्टा है, ऑल एग्रीमेंट्स आर कॉन्ट्रैक्ट, सारे एग्रीमेंट जो है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते। देयरफॉर फर्स्ट ऑप्शन जिसके अंदर है only statement one is correct, ये आपका सही आंसर है। Next, concept of five year plan, पंचवर्षीय योजना का सिस्टम, बेसिक कॉमन सेंस का। देखिए पंचवर्षीय योजना यानी समाजवाद और सोशलिज्म से रिलेटेड है। तो इंग्लैंड, यूएसए, जर्मनी ये सब तो कैपिटलिस्टिक कंट्रियां हैं। रसिया जो है, यूएसएसआर जो था पुराना, वो क्या है, वहां से हमने बोरो किया है। कमिटेड फिक्स कॉस्ट के अंदर क्या शामिल नहीं होता? कमिटेड फिक्स कॉस्ट यानी ऐसी फिक्स कॉस्ट जो हमने क्या कर दी है, कमिट कर दी है, मतलब जिसका लगना तय है, ठीक है। तो इसके अंदर जो डिस्क्रिशनरी फिक्स कॉस्ट है, मतलब जो आपकी इच्छा पे निर्भर करती है, ऐसी फिक्स कॉस्ट आप चाहो तो कम खर्चा करो, चाहे तो नहीं करो, तो ये डिस्क्रिशनरी इसमें शामिल नहीं होगी। फिर ये पार्टनरशिप का है, इसका राइट आंसर थ्री is to to होगा।
स्वेट इक्विटी शेयर जो है वो किसको इशू किए जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा स्वेट इक्विटी शेयर जो है वो डायरेक्टर्स और उनके एम्प्लॉयज, कंपनी के डायरेक्टर्स और एम्प्लॉयज को उनकी मेहनत के लिए जो है वो क्या किए जाते हैं, इशू किए जाते हैं। ओके, तो right answer is third. Next, the basis of international trade is comparative, ये कोई स्टेटमेंट है, तो देखिए स्टेटमेंट वाले कुछ क्वेश्चंस आपको दो पांच मिलेंगे, इनको प्रिडिक्ट करना, इनको याद करना बहुत डिफिकल्ट है। तो अगर आप में से किसी को याद रह गई ऐसी चीज़ तो इसका फर्स्ट जो है रिकार्डो ने ये दिया है। फिर ये छोड़िए साइकोलॉजी का है। पंद्रहवां जो है वो पे बैक पीरियड का सिंपल सा क्वेश्चन है, फाइव ईयर इसका आंसर होगा, पाँच साल, कुछ नहीं है। छः लाख का दे रखा है देखिए प्रॉफिट आफ्टर डेप्रिसिएशन और फिफ्टी परसेंट टैक्स है, मतलब कितना हो गया तीन लाख। डेप्रिसिएशन वापस ऐड कर देंगे साढ़े बारह परसेंट चालीस लाख का, यानी पाँच लाख, ठीक है, पाँच और तीन आठ हो गए। प्रोजेक्ट कितने का चालीस, तो आठ पंजे चालीस, पाँच साल में जो आठ लाख रुपए है वो आएंगे, तो पाँच साल में चालीस लाख पूरे पे हो जाएंगे, पे बैक पीरियड। नेक्स्ट, किसके अंदर नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, ये अभी जो नई एजुकेशन पॉलिसी आई दो हज़ार बीस के अंदर, ये सवाल जो है वो पूछ लिया देखिए। Next, birth of functional organisation is attributed, ये फिर से स्टेटमेंट है टेलर का, बड़ा प्रसिद्ध है ये तो आप जानते होंगे। अगला देखिए, ये अठारहवां जो है अपने से पर्टेन नहीं करता है, मतलब मैनेजमेंट और उससे रिलेटेड है। ये प्रेजेंट वैल्यू जो है प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स के लिए बोल रहा है, तो सिंपल इस डिवाइड बाय डिवाइड करना है आपको, जो ऊपर प्रोजेक्ट की कॉस्ट होती है नीचे उसका भाग देना होता है, इनिशियल जो इन्वेस्टमेंट होता है तीस हज़ार डिवाइडेड बाय अट्ठारह हज़ार, ठीक है। बीसवां जो है एजुकेशन साइकोलॉजी से है, ये जिग्सो मेथड टीचिंग से एप्टीट्यूड उससे रिलेटेड है। बाईसवां भी उससे रिलेटेड है। तेईसवां डिमांड, ये भी डेफिनेशन पूछी है डिमांड की, बेनहम के द्वारा कोई डेफिनेशन जो है वो दी गई है। चौबीसवां जो है वो है, फिर से इग्नोर कीजिए। पच्चीसवां, every promise and every set of promises forming consideration for each other, her promise वादा और ऐसे वादे जो कंसिडरेशन बन रहे दूसरे के लिए वो क्या कहलाते हैं, एग्रीमेंट, ठीक है भाई। प्रतिफल है और इधर से प्रॉमिस है, दोनों मिलके क्या बनते हैं, एग्रीमेंट। फिर वो एनफोर्सेबल है तो वो क्या बनेंगे, कॉन्ट्रैक्ट बनेंगे, ठीक है। तो राइट आंसर क्या है इसका, agreement. Economic development can be measured by, economic development यानी आर्थिक विकास को किससे मेजर करोगे आप बताओ। आर्थिक विकास के लिए क्या डेथ रेट, पॉपुलेशन रेट या एजुकेशन लेवल है? नहीं, ये ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए काम आते हैं, जो मानव विकास है उसके अंदर काम आता है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए जो है वो जीडीपी जो है वो काम में आती है।
ठीक है। डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, देखिए आरपीएससी कितना ओल्ड स्कूल है, पुराना चल रहा है अभी। डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर खत्म ही हो गया, लेकिन फिर भी कहाँ दिखाया जाता है जब तक कि वो खत्म नहीं हो जाता। वो डेफर्ड रेवेन्यू होता है कि मान लो आपने बहुत ज़्यादा एडवर्टीजमेंट पे खर्चा कर दिया तो उसको पाँच सालों में खर्चे को बांटोगे तो तब तक कहाँ रहता है, बैलेंस शीट और पीएनएल में हर साल थोड़ा थोड़ा करते रहते हो। फिर एक बैंकिंग कंपनी है वो रिडीम कर रही है कुछ शेयर, तो बताओ डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व कितना बनाएगी, डीआरआर। तो इसके अंदर मैं बता दूं जो सेक्शन दे रखा है सेवेंटी वन फोर, ये रेट ऑफ डीआरआर नहीं बताता है, रूल्स के अंदर ये बातें बताई हुई है, सेबी की भी रिक्वायरमेंट होती है। तो बैंकिंग कंपनीज के लिए जो है वो जीरो किसी भी तरह का डीआरआर जो है वो क्रिएट नहीं करना होता है। देयरफॉर राइट आंसर जो है आपका सही उत्तर जो है वो क्या होगा, जीरो। ओके, बैंकिंग कंपनी जो है, क्योंकि ये बैंकिंग कंपनी की बात कर रहे हैं तो बैंकिंग कंपनी को डीआरआर क्रिएट करने की जरूरत नहीं। उन ट्वेंटी नाइन्थ जो क्वेश्चन है वो अपने से जीन पियाजो से टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड है। नेक्स्ट थर्टीएथ क्वेश्चन देखिए कि इसमें से कौन सा unorganised, which of the following is not included in unorganised. Unorganised में कौन नहीं है, अनऑर्गेनाइज्ड में कौन नहीं है, तो बताइए। Money lenders unorganised, indigenous bankers जो लोकल बैंकर होते हैं वो भी अनऑर्गेनाइज्ड, ये सराफाज ये भी अनऑर्गेनाइज्ड। जो डिबेंचर होल्डर्स है वो ऑर्गेनाइज्ड मार्केट में होते हैं, वो कंपनी लॉ के तहत होते हैं, वो प्रॉपर तरीके से जो होते हैं वो कैपिटल मार्केट का पार्ट होते हैं। ठीक है, तो डिबेंचर होल्डर्स ये देखते ही पता चल जाता है, चार में से तीन एक जैसे हैं, एक अलग है। फिर which of the following is not an advertisement objective, advertisement का क्या उद्देश्य नहीं है, तो देखिए सीधी सी बात है, सेल इंक्रीज करना यस, नया प्रोडक्ट लॉन्च करना yes, to decrease demand in market, market में डिमांड को कम करना हमारे प्रोडक्ट की, मार्केटिंग का ये कभी ऑब्जेक्टिव नहीं होता। नया मार्केट यस, देयरफॉर ये ऑब्जेक्टिव नहीं है कि हमारे प्रोडक्ट की डिमांड को कम करना। डेबिट नोट क्रेडिट नोट क्या होते हैं, सोर्स डॉक्यूमेंट होते हैं, जिनसे क्या होता है वो जो रिवर्स एंट्री जो होती है वो शुरू होती है। ठीक है, तो these are source document. Entrepreneur का type on the basis of nature, nature के आधार पे। ठीक है, तो देखिए आप पहला फेबियन, दूसरा जॉइंट सेक्टर, तीसरा ट्रेडिंग, चौथा कोऑपरेटिव। ये तीनों देखोगे तो आपको एक जैसे दिखेंगे, cooperative, trading, joint sector. Right answer जो है वो आपका फेबियन एंटरप्रेन्योर, ठीक है, नेचर के आधार पे। फिर एग्रीकल्चर सेक्टर का जो रेवोल्यूशन है क्या कहलाता है, green revolution, very easy question. ये रेगनर ने जो है विशियस साइकिल डिफाइन किया था किसको, पॉवर्टी को, ठीक है। अब देखिए इसमें कई सारे और भी मुद्दे हैं। सिलेबस आपको पता है चेंज हुआ था, कई चीज़ें स्पेसिफिकली हटाई गई थी, लेकिन आपको कुछ क्वेश्चंस जो है अभी भी पुराने सिलेबस में से देखने को मिलेंगे होंगे इस पेपर के अंदर, ठीक है। अब उनका क्या होगा क्या नहीं होगा वो एक अलग मुद्दा है। फिर पार्टनरशिप डीड का, पार्टनरशिप फर्म का जो एग्रीमेंट होता है क्या कहलाता है, पार्टनरशिप डीड, इजी सा क्वेश्चन है। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट को प्रेसिडेंट ने कब मंजूरी दी, 9 अगस्त 2019 के अंदर, ठीक है। आईसीटी क्या होता है, information communication technology. Contingent contract क्या होते हैं बताओ, कंटीजेंट लीगल होते हैं बाकायदा। कंटीजेंट कॉन्ट्रैक्ट के अंदर किसी इवेंट के हैपनिंग और नॉन हैपनिंग के ऊपर डिपेंडेंट होता है, but they are a legal contract. Contingent contract जो होते हैं वो लीगल होते हैं, ठीक है। कंट्रोल प्रोसेस के अंदर फर्स्ट स्टेप क्या है, तो इसके अंदर आप देखोगे आपको एस्टेब्लिशमेंट ऑफ गोल और स्टैंडर्ड। पहले तो आप गोल और स्टैंडर्ड्स को टारगेट को सेट करते हो, तो राइट ऑप्शन जो है वो आपका तीसरा है। Interest on call in arrear may be charge, जो कॉल इन अरियर होता है मतलब किसी शेयर होल्डर ने पैसा नहीं दिया तो उसके ऊपर जो ब्याज होता है उसकी जो संबंध में कौन सी बात सही है, तो पहली बात तो लिखी हुई है क्या, टेन परसेंट पर एनम और लेसर रेट, दस परसेंट या उससे कम रेट जो भी बोर्ड के द्वारा निर्धारित की जाती है। दूसरा रेट जो टेबल ऐप में बताई गई है। तीसरा रेट जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने बताई है। और चौथा कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं किया जाता, ठीक है। तो ये बात तो गलत है, board of directors only, rate prescribed according to table F only. लेकिन फर्स्ट जो है वो सबसे सही है कि उसके अंदर मैक्सिमम जो आपकी रेट होती है वो कितनी होती है, दस परसेंट या उससे कम बोर्ड जो भी डिसाइड करे। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन कौन सा है आपका, ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। क्या वो शुरुआती प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी जो उन्नीस सौ इक्यानवे के रिफॉर्म्स इतनी बार पढ़ा अपन ने रिवीजन के दौरान, फॉरेन करेंसी का क्राइसिस, जो विदेशी मुद्राओं का भंडार था उसकी भारी कमी हो गई थी। हमने हमारे पास जो एक्सपोर्ट सॉरी इंपोर्ट करने के लिए बिल भरने के लिए चौदह दिन का पैसा बचा था हफ्ते भर का। फिर ऑर्गेनाइज जो कैपिटल मार्केट है वो इंडिया में कौन कंट्रोल करता है, दो तरह के मार्केट होते हैं, मनी मार्केट, ठीक है, और दूसरा कैपिटल मार्केट पूंजी बाजार। तो सेबी जो है वो रेगुलेट करता है। आरबीआई जो है उसका कोई रोल नहीं है कैपिटल मार्केट के अंदर, RBI is for money market, okay. तो ये वाला नहीं होगा, राइट ऑप्शन जो है वो सेबी होगा, ठीक है। चौवालीसवां रेलेवेंट नहीं है। पैंतालीसवें के अंदर करेक्ट जो है वो एंट्री जो है वो sundry debtors to suspense account, option number दूसरा।
ठीक है। Next, internal rate of return, IRR जो मेथड होता है कैपिटल बजटिंग का, उसके अंदर डिसीजन लेने के लिए, निर्णय लेने के लिए क्या क्राइटेरिया यूज किया जाता है? तो जाहिर सी बात है जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, मतलब जो पूंजी आप लेके आ रहे हो वो किस कॉस्ट पे, मान लो दस परसेंट ब्याज पे आपको पैसा मिल रहा है और जो उसकी इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न है वो ज़्यादा है दस से, बारह परसेंट आपको रिटर्न मिल रहा है, तो आप क्या करोगे, उस प्रोजेक्ट को कर दोगे। दस से कम मिल रहा है, भाई लग तो रही है कॉस्ट दस परसेंट और इनकम आ रही है नौ परसेंट, तो आप नहीं करोगे। तो अगर आईआरआर ज़्यादा है कॉस्ट ऑफ कैपिटल से तो आप क्या करते हो, डिसीजन ले लेते हो। ठीक है। सैतालीसवां, मैनेजमेंट अकाउंटिंग किससे संबंधित होती है? तो देखिए मैनेजमेंट अकाउंटिंग फ्यूचर के लिए ही होती है, फॉर फ्यूचर प्रोजेक्शन। ठीक है, कॉस्ट के लिए कॉस्ट अकाउंटिंग होती है, पास्ट और प्रेजेंट इवेंट के लिए अकाउंटिंग होती है। ठीक है, सिर्फ क्वांटिटेटिव के लिए नहीं होती। मैनेजमेंट नाम ही क्या है, प्रबंध, यानी मैनेजमेंट के लिए जो डिसीजन मेकिंग में हेल्प करे फ्यूचर के लिए। फिर ये डिसीजन किसने, ये लाइन है management is development of people not the direction of things, ये स्टेटमेंट किसने दिया, लॉरेंस। ये करीब तीसरा चौथा जो है स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ चुका है। ठीक है, नेशनल इनकम कौन कैलकुलेट करता है, very easy question, CSO central statistical organisation. पहले इसका नाम क्या था, NSSO national sample survey organisation. फिर आरबीआई कब शुरू स्थापित हुई, एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को। ये काफी क्वेश्चन तो टेस्ट सीरीज में भी एज इट इज जो है वो पूछे गए थे। हंड्रेड परसेंट स्टेटमेंट किसको बोला जाता है, पंकज सर ने बाकायदा इलेवन ट्वेल्थ की बुक डाली थी, उसके अंदर हाईलाइट करके डाला हुआ है इलेवन ट्वेल्थ के अंदर कॉमन साइज बैलेंस शीट को क्या बोला जाता है, हंड्रेड परसेंट स्टेटमेंट। ठीक है, तो ऑप्शन जो सेकंड है वो इसका करेक्ट है। Next, systematic gathering, recording and analysing data about problem relating to the marketing of goods and services. Marketing के लिए सिस्टमेटिक गैदरिंग, रिकॉर्डिंग, ये क्या कहलाता है, मार्केटिंग रिसर्च कहलाता है। ठीक है, इंडिया के अंदर स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग कौन इशू करता है, तो सीए इंस्टीट्यूट जो है, institute of chartered accountant of India, common सा क्वेश्चन है। ठीक है, ओके, एस ए एस वगैरह ये सब आईसीआई ही इशू करता है। मनरेगा क्या है, एम्प्लॉयमेंट गारंटी, आप रोजगार नाम में ही लिखा हुआ है रोजगार गारंटी योजना। ठीक है, डिस्ट्रिक्ट कमीशन कहाँ तक के केस लेता है, एक करोड़ का। अब देखिए इसमें कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट दो हज़ार उन्नीस से कम और उन्नीस सौ छियासी वाला जो एक्ट है उससे ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं। और आपको पता हो तो नाइनटीन एटी सिक्स करवाया था भरत सर ने पहले बाकायदा, क्योंकि आरपीएससी का एग्जाम है, आप ये उम्मीद नहीं कर सकते कि सारी लेटेस्ट चीज़ें आपसे पूछी जाएगी। तो करेक्ट ऑप्शन जो है वो क्या है, एक करोड़ तक के केसेस जो है वो डिस्ट्रिक्ट फॉरम में डिस्ट्रिक्ट कमीशन के सामने आते हैं।
फिर 56 रेलेवेंट नहीं है। 57 एचडीआई क्या होता है? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, बेसिक सवाल है। फिर एक्सपोर्ट के लिए क्या किया गया है? स्पेशल इकोनॉमिक जोन, आप जानते हो। वो सबसे पुराना बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का फॉर्म कौन सा है? भारत के अंदर आप देखोगे तो हिंदू जो ज्वाइंट हिंदू फैमिली है, एच यू एफ जिसको बोलते हैं वो। बाकी अदरवाइज वर्ल्ड वाइड देखोगे तो सोल प्रोप्राइटरशिप जो है, एकला चलो रे, अकेला व्यक्ति वाला, वो सबसे पॉपुलर है। फिर 60 रेलेवेंट नहीं है। 61 which central tendency has been used to measure average level of wisdom. जब यहाँ पे विजडम की बात हो रही है, बुद्धिमत्ता की बात हो रही है, तो मीडियन जो है वो क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स को कवर करता है। राइट ऑप्शन जो है वो तीसरा होगा। एक कंपनी जो है वो रिडीम कर रही है पाँच हजार preference share, sixty two number question देखिए, पाँच, ठीक है, तो उस केस में कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व कितने का बनेगा? हाँ, इसका राइट ऑप्शन जो है वो कौन सा होगा? तीन लाख। क्यों? कंपनी जो है पाँच हजार प्रेफरेंस शेयर सौ रुपये ईच, ठीक है, बाय इश्यूइंग ट्वेंटी थाउजेंड, तो बीस हजार के तो बदले शेयर इश्यू हो रहे हैं, पीछे बचे कितने? तीस, तीन हजार शेयर, ठीक है। भाई देखिए कैपिटल जो है कम कितने से हो रही है? पाँच हजार, पाँच लाख से कैपिटल क्या हो रही है? कम हो रही है, क्योंकि रिडीम हो रही है। दूसरी तरफ बीस हजार यानी दो लाख की नई कैपिटल आ रही है, तो कैपिटल कम कितने से हुई? तीन लाख से। ये कौन सी मेथड हुआ? ये सिंपल तरीका है कि कैपिटल कम नहीं होनी चाहिए, इसीलिए अपन क्या बनाते हैं? कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व बनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, आरबीआई जो है कॉमर्शियल बैंक्स को जो लोन देती है, आरबीआई कॉमर्शियल बैंक्स को जो लोन देती है उसको बैंक रेट बोलते हैं, ठीक है। बैंक को जिस रेट पे लॉन्ग टर्म लोन दिए जाते हैं, शॉर्ट टर्म में जो दिए जाते हैं वो रेपो रेट होती है, ठीक है। तो एक्सचेंज रेट, सेल्स रेट तो है ही नहीं, इंटरेस्ट रेट ये है बैंक रेट। एक अमाउंट जो सेट असाइड किया गया, साइड रखा गया है, जिसके अगेंस्ट कोई नॉन लाइबिलिटी है कि दायित्व तो है, ये पैसा तो देना ही देना है, तो उसको हम प्रोविजन बोलते हैं। रिजर्व तो अलग होता है, प्रोविजन यानी किसी लाइबिलिटी जो पहले से पता है कि ये आने वाली है, उसके लिए जो पैसा होता है हम साइड में रखते हैं, उसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं बताओ? Provision. National income, sorry income method किससे संबंधित है? तीन होते हैं, एक्सपेंडिचर, इनकम और वैल्यू एडेड मेथड, तो ये नेशनल इनकम से संबंधित होता है, ठीक है। बाइंग डिसीजन प्रोसेस जो है वो स्टार्ट कहाँ से होता है? किसी चीज़ को खरीदने का जो प्रोसेस, 66 नंबर, तो इसमें राइट ऑप्शन जो है वो नीड रिकग्निशन, सबसे पहले किसी चीज़ की आवश्यकता, ठीक है। फिर अल्टरनेटिव और इंफॉर्मेशन सर्च तो बाद में आता है। 67 नंबर देखिए, रेसिस्टेंस टू चेंज, मतलब बदलाव के प्रति जो भावना होती है लोगों की कि बदलाव नहीं होना चाहिए, उसको कैसे कम किया जा सकता है बताओ? तो इफेक्टिव लीडरशिप के साथ आप क्या कर सकते हो, लोगों के अंदर बदलाव ला सकते हो। क्या काम बढ़ा के ला सकते हो? नहीं। ओवर कंट्रोल, ज्यादा नियंत्रण ला के? नहीं। फाइनेंशियल लॉस को डरा के? नहीं।
ठीक है, फिर रेसिस्टेंस टू चेंज का ही दोबारा कि लोगों के अंदर ये जो भावना होती है बदलाव के प्रति कि बदलाव नहीं होना चाहिए, जिसमें इमोशन, टेंडेंसी, एक्सपेक्टेशन, ये सब चीज़ें क्या होती है, साइकोलॉजिकल होती है। टेक्निकल वो हो गया, मान लो मुझे कंप्यूटर चलाना नहीं आता तो मैं क्या करूँगा, रेसिस्ट करूँगा कि बदलाव नहीं होना चाहिए। इकोनॉमिक, मेरा अगर कोई पैसे सैलरी कम हो रही है तो मैं चाहूँगा काम चेंज नहीं होना चाहिए। सोशल मतलब मेरे समाज में स्टेटस कम हो जाएगा तो मैं नहीं करूँगा। साइकोलॉजिकल मतलब एक आदमी के दिमाग में ही चलता है इमोशन, अभी जो काम कर रहा हूँ उससे जुड़ा मेरी जो आदत बन गई है, मेरी जो एक्सपेक्टेशंस है, तो इसको बोलते हैं साइकोलॉजिकल। तो राइट ऑप्शन जो है आपका तीसरा। एंटरप्रेन्योर वर्ड पहली बार किसने यूज किया था? ठीक है, राइट ऑप्शन जो है वो सेकंड है। सिस्टम अप्रोच के अंदर क्या होता है? सिस्टम अप्रोच के अंदर इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट, फीडबैक, जैसा कंप्यूटर में देखते हैं, ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। मैं फिर से बता दूं, ये क्वेश्चंस 99% आंसर्स यही रहने वाले हैं। कुछ क्वेश्चंस के अंदर जो यहाँ ऑप्शन है एक से ज़्यादा, मैं आपको बता दूंगा कि इनमें कुछ ये भी सही हो सकता है। कौन सा मेथड है जिसमें कभी जीरो नहीं होता डेप्रिसिएशन के बाद जो एसेट की वैल्यू है? तो डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड, यानी डब्ल्यू डी वी बोलते हैं, रिटर्न डाउन वैल्यू। नेक्स्ट 72, ये प्रोजेक्ट है rural connectivity project for left wing extremist area. Left wing मतलब लाल सलाम, तो उसके लिए कौन सा है? 2016 के अंदर ये स्कीम। अब ये तो बहुत एक्सट्रीम है कि किसी को याद हो। ये प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, इसका थर्ड जो है ऑप्शन तीन बट्टे सात जो है वो करेक्ट आंसर है। एंटरप्रेन्योर का फंक्शन कौन सा नहीं है? एंटरप्रेन्योर यानी उद्यम, तो नई अपॉर्चुनिटी तलाश करता रहता है, यस, इनोवेशन करता रहता है, रिस्क लेता रहता है, लेकिन ये नहीं करता कि चेंज ही नहीं करे, नॉट अडॉप्टिंग चेंजेस। बदलाव के प्रति तो हमेशा उसकी भावना होती है कुछ बदलाव लेके आऊँ, तो ये एंटरप्रेन्योर की विशेषता नहीं है। कैश फ्लो स्टेटमेंट क्या है बताओ? तो ये तो पास्ट का ही एनालिसिस करता है, जो कैश आया जो गया उसका हिसाब किताब होता है। ठीक है, सेबी कब एस्टेब्लिश हुई, ये बड़ा देखिए दिलचस्प क्वेश्चन दे दिया। सेबी जो है वो स्टेचुटरी और सेबी एक्ट जो है वो 1992 के अंदर बना था, पास हुआ था। तो सेबी एक कंट्रोलिंग अथॉरिटी के रूप में कब आई? 1992। हम सब उसको 1992 के हिसाब से ही जानते हैं, बट इसमें वो ऑप्शन ही नहीं है। तो 1998 के अंदर, सॉरी 1988 के अंदर ये एस्टेब्लिश हुई थी as a non statutory body, गैर संस्था, वो क्या कहते हैं, लीगल बॉडी टाइप वैसे। 77 का जो ऑप्शन है वो फर्स्ट रहेगा। ठीक है, फिर social audit assessment index report, social audit is applicable to which of the following schemes. Social audit जो है वो किसके ऊपर एप्लीकेबल होती है? तो ये सारी स्कीम्स जो है वो सोशल ऑडिट के अंदर कवर्ड है। ठीक है, 78 के अंदर ऑल।
ठीक है, तो ये सारी स्कीम इसके अंदर आती है। डिसगुइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट मतलब छुपी हुई जो बेरोजगारी होती है कृषि क्षेत्र के अंदर, खेत होता है काम करने की जगह दो लोगों की है, चार लोग काम करते हैं, तो वहाँ पे ये सबसे ज़्यादा होती है। नेशनल इनकम में क्या शामिल है? सारी रेंट, किराया, वेजेस, प्रॉफिट सब कुछ शामिल है। सेल्फ अवेयरनेस, ये तो चलिए छोड़िए, 81 अपने काम का नहीं है। फिर कौन सा जो फैक्टर है वो इकोनॉमिक फैक्टर नहीं है जो कंज्यूमर के बिहेवियर को प्रभावित करे? आर्थिक घटक, तो इनकम आर्थिक घटक है, असेट आर्थिक घटक है, फैमिली इनकम आर्थिक घटक है, लेकिन उसकी पर्सनैलिटी, वो पर्सनैलिटी के हिसाब से क्या चीजें करता है, ये क्या है? इकोनॉमिक फैक्टर नहीं है। इन्होंने यही पूछा, not included in economic factor, therefore right option is, common sense लगाते तो भी हो जाता, तीनों के अंदर पैसा इन्वॉल्व है। सेकंड ऑप्शन ये है जिसके अंदर कोई पैसा नहीं है। ये 83 का राइट ऑप्शन जो है वो पहला है, डी मेलो। एंटरप्रेन्योर जो चेंज नहीं चाहता, अडॉप्ट किसी तरह का इनोवेशन, ठीक है, उसको बोलते हैं ये ड्रोने एंटरप्रेन्योर, आलसी टाइप का एंटरप्रेन्योर जो होता है। अब हालांकि एक ये भी होता है इमिटेटिव, ये क्या करता है, ये हमेशा दूसरों को कॉपी कैट करता है, ठीक है, कभी खुद इनोवेशन नहीं करता, दूसरों को कॉपी करता है, लेकिन ये करता जरूर है, किसी ने इनोवेशन किया तो उसको कॉपी जरूर करेगा। बट ये वाले तो भाई साहब ऐसे होते हैं जो कभी कुछ चेंज करते ही नहीं है, जो डर्रा चल रहा है उसी में चलते रहते हैं। तो ये जो है ऑप्शन मोस्ट अप्रोप्रिएट है, ठीक है। Next, what will happen if rate of employee turnover is high. Employee turnover क्या होता है कि एम्प्लॉय के छोड़ने की दर ज़्यादा है तो क्या होगा? तो देखिए प्रोडक्शन इंक्रीज तो नहीं होगा, ठीक है, कॉस्ट भी कम नहीं होगी, ट्रेनिंग खर्चे तो बढ़ेंगे उल्टा। तो राइट ऑप्शन जो है वो आपका fourth, drop in employee morale, जो एम्प्लॉयज का मोराल है वो क्या हो जाए, डाउन हो जाएगा। स्वॉट एनालिसिस में क्या होता है, स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट, तो ऑप्शंस इसमें कहीं नहीं है, तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। 87, आरबीआई जो है कॉमर्शियल बैंक को पैसा जो रेट पे देती है तो वो लॉन्ग टर्म तो होती है बैंक रेट और शॉर्ट टर्म में होती है repo rate. Okay, correct statement जो है वो चूज करना है। Human resource development is part of human resource management. Human resources का डेवलपमेंट जो है वो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का पार्ट है। दूसरा कहता है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट जो है वो डेवलपमेंट का पार्ट है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो आपका करेक्ट है। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट तो बहुत बड़ी चीज़ है, उसके अंदर मैनेजमेंट में सब चीज़ें आ जाती है, रिक्रूटमेंट, सॉरी बीच में कुछ टेक्निकल इश्यू हो गया, तो स्टेटमेंट वन जो है वो करेक्ट है, ठीक है। Next 89, economic survey, India is known as क्या है, डेवलपिंग कंट्री, भारत विकासशील देश है, ठीक है। The desired and problem behaviour, ये तो छोड़िए अपना नहीं है।
नॉमिनल पार्टनर, नॉमिनल पार्टनर का फीचर क्या है बताओ? कैपिटल में कंट्रीब्यूट करता है, मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट करता है, generally share profits and losses, ठीक है, अनलिमिटेड लाइबिलिटी। बताओ, कैपिटल में कंट्रीब्यूट करता है, मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट, नॉमिनल पार्टनर नाम के लिए पार्टनर है, बताओ नहीं करता। Generally shares profit and losses ये भी नहीं करता, लेकिन अनलिमिटेड लाइबिलिटी तो उसकी रहती ही है। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट जो है वो अनलिमिटेड लाइबिलिटी है। आप इसको फिर से देख लेना, कुछ अगर आपको सेकंड ऑप्शन ठीक लगे तो डिबेटेबल है, बट क्लियर है मेरे हिसाब से कोई, ठीक है। एडम स्मिथ ने चार जो है वो दिए थे ऑप्शन टैक्सेशन के प्रिंसिपल्स, तो राइट ऑप्शन जो है वो तीसरा है 92 का। डेफिसिट फाइनेंसिंग से क्या होता है? डेफिसिट फाइनेंसिंग का मतलब गवर्नमेंट की इनकम तो सौ रुपये, गवर्नमेंट खर्चा दो सौ की कर रही है, तो जो एक्स्ट्रा सौ रुपये वो फाइनेंस कहीं से लाके मार्केट में बांटे जा रहे हैं, तो इससे इन्फ्लेशन बढ़ेगा, जाहिर सी बात है। फिर प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना कब शुरू हुई? 2015 के अंदर शुरू हुई। फिर इनमें से कौन सा वेस्टिंग असेट नहीं है? वेस्टिंग मतलब खत्म होने वाला, तो जमीन जो है वो कभी खत्म नहीं होती। Principle of management given by Taylor, तो इसके अंदर क्या है? ये सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, बाकी तीनों प्रिंसिपल इसके नहीं है। हार्मोनी नॉट डिस्कॉर्ड, ये जो है हेनरी फॉयल जो या सॉरी टेलर के द्वारा दिया गया जो प्रिंसिपल है वो है। 97 का कि इनडायरेक्ट सेलिंग एक्सपेंसेस के अंदर क्या है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। Indirect selling expenses, selling expenses में भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। <clears throat> अब देखिए इसके अंदर फिर से थोड़ा सा कंफ्यूजन है, बट अभी के लिए आप राइट आंसर जो है वो first, salary of sales manager. Further Pankaj sir आपको एलोबरेट कर देंगे क्यों, ओके ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है जिसमें मैं कह रहा हूँ थोड़ा सा डाउट, तीसरा नहीं दूसरा ही मानिए इसको, वो पिछले वाला क्लियर है। फिर ये पार्टनरशिप का है, इसके अंदर जो है तेईस सौ चालीस जो है वो करेक्ट ऑप्शन है 98 के अंदर, A B C are partners in a firm. फिर principle of maximum social advantage किसने दिया? ये डेल्टन ने दिया था। ये फिल इन दी ब्लैंक्स, इसके अंदर थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, ठीक है। आउटडोर एडवर्टीजमेंट इनमें से क्या नहीं है? तो डिस्प्ले एडवर्टीजमेंट जो है वो आउटडोर में नहीं है। Wall printing, wall writing, poster, sandwich man advertisement, ये सब आउटडोर में है। तो करेक्ट ऑप्शन जो है वो आपका कौन सा है? Fourth. Okay, next, secret reserve may not be created by, secret reserve कैसे क्रिएट नहीं होता? देखिए इसका फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। कौन सा? फोर्थ ऑप्शन, चौथा ऑप्शन, ठीक है।
ओके, ज़्यादातर तो वही देखने को मिल रहे हैं। देखिए आपके अकाउंटिंग और वो बिजनेस मैनेजमेंट और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से related. Buyer motive has their place, buyers motive कहाँ पे रखता है अपनी जगह, तो नीड और एक्शन के बीच में, ठीक है। ट्रायल बैलेंस क्या काम आता है, अर्थमेटिकल एक्यूरेसी, इजी सा क्वेश्चन है। फिर परचेजिंग पावर पैरिटी थ्योरी किसने दी, ये गुटसाव कैसल ने, इसने दी है। फिर इनमें से कौन सा वर्किंग कैपिटल का मेथड नहीं है, तो इसका थर्ड जो है वो मिलर और मेडल, ये कैश के लिए है। हालांकि कैश जो है वो वर्किंग कैपिटल का पार्ट होता है, तो इसमें अब आरपीएससी क्या करती है। बाकी ये तो है पक्का है, प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट भी है, ये भी है, ये जो है वो नहीं है सिर्फ। देयरफॉर करेक्ट जो ऑप्शन है आपका कौन सा है, थर्ड वन, ठीक है। कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या होता है, स्टैंडर्ड डेविएशन, परसेंटेज में रिप्रेजेंट करते हैं उसको क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन। उन्नीस सौ बयासी में कौन सी बैंक हुई थी, Exim bank, very easy question. फिर जब कोई टेक्निक ही चेंज हो जाए तो उसको बोलते हैं टेक्नोलॉजिकल अनएम्प्लॉयमेंट। जैसे मैं कंप्यूटर नहीं जानता और आजकल कंप्यूटर की रिक्वायरमेंट है तो मैं बेरोजगार हूँ, क्यों? क्योंकि मैं टेक्नोलॉजिकली अनएम्प्लॉयड हूँ, ठीक है। डायरेक्ट एक्सपेंसेस, तो ये सारे ही डायरेक्ट है। देखिए वो स्पेशल मोल्ड किसी खास प्रोडक्ट के लिए, स्पेसिफिक कॉस्ट यूनिट उसके लिए पेटेंट कोई रॉयल्टी लिए, तो डायरेक्ट का मतलब क्या होता है, जो किसी प्रोडक्ट से डायरेक्टली क्या हो, लिंक हो, उसको डायरेक्ट बोलते हैं। और cost of improvement of defective उसी प्रोडक्ट के लिए, तो वो सारी क्या है, डायरेक्ट कॉस्ट है। तो फोर्थ जो है all of the above is the correct answer. Okay, next section जो टू बी है वो किसको दिखाता है, एक्सेप्टेंस को शो करता है, तो करेक्ट ऑप्शन जो है टू बी। नेक्स्ट एक सौ बारह, कौन सा एरिया बड़ा है, शब्द बड़ा है, बिजनेस, कॉमर्स, ट्रेड और इंडस्ट्री। तो देखिए ट्रेड, इंडस्ट्री, कॉमर्स सब छोटे हैं, एक्चुअल सबसे बड़ा जो है वो बिजनेस। बिजनेस के अंदर ट्रेड, कॉमर्स सब कुछ आ जाता है, बिजनेस अपने आप में बड़ी टर्म है, ठीक है। हॉरिजॉन्टल एनालिसिस क्या होता है, टाइम सीरीज एनालिसिस जिसको बोलते हैं। इसके अंदर क्या होता है कि आप क्या करते हो, प्रीवियस ईयर के डाटा के साथ और उनके साथ कंपैरिजन करते हो। ये इंट्रा फर्म एनालिसिस जो होता है वो होता तो ये करेक्ट आंसर होता है, बट ये इंटर फर्म कह रहा है, ठीक है, intra firm. Next, for calculation of cash flow from operating activity, operating activity calculate करते हुए क्या डिक्रीज करेंगे, इन्वेंट्री में जो बढ़ोतरी हुई वो घटा देंगे, ठीक है। नेशनल कमीशन जो है डिस्ट्रिक्ट, सॉरी नेशनल कमीशन किसकी, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ये अब 1986 से पूछा है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो अपॉइंट करती है नेशनल कमीशन के चेयरमैन को। Okay, next, cash from investing activity does not include. Investing activity में क्या नहीं है, लोन और एडवांसेज जो हमने लिए हैं वो फाइनेंसिंग एक्टिविटी में आती है, ठीक है। फिर कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का दूसरा नाम क्या है, तो cost of living index. Consumer की जो महंगाई जो रेट है उसको नापता है कौन, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, तो कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स उसका दूसरा नाम है। ये भी कॉमन सेंस है, होलसेल तो हो नहीं सकता, कंपोजिट और ये तो अलग ही है, कॉस्ट ऑफ लिविंग जो है वो सही है। मार्केटिंग रिसर्च के ये सारे ही तरीके हैं, ठीक है। फिर ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड क्या होता है, तो ये चारों ही ऑप्शन सही है, सॉरी चौथा ऑप्शन सही है, चारों क्या, चौथा ऑप्शन जो है वो सही है, ठीक है। ये भी आप जानते होंगे, ऑपरेटिंग साइकिल इजी सा क्वेश्चन है। फिर इसके अंदर जो ऑप्शन आपको बेसिकली कैपिटलाइजेशन मेथड से गुडविल कैलकुलेट करनी है, तो सिंपल सा होता है कि जो प्रॉफिट है डिवाइड बाय जो रेट है, ठीक है, रिटर्न की डिवाइड कर दो, जो कैपिटल बनती है जो एक्चुअल है, दोनों का जो डिफरेंस है वो क्या हो जाता है, गुडविल हो जाती है। तो दो लाख इसका राइट ऑप्शन आएगा, ठीक है। टोटल सात लाख आएगा, जिसके अंदर से आप पाँच लाख क्या कर दीजिए, जो एक्चुअल है उसकी कैपिटल वो लेस कर दीजिए, पीछे बची वो गुडविल आ जाएगी। नेक्स्ट एक सौ बाईसवां, इम्प्रेस्ड पेटी सिस्टम दोनों के लिए, पेटी पेमेंट्स के लिए, स्मॉल वैल्यू पेमेंट जो छोटे छोटे पेमेंट होते हैं उनके अंदर मदद करता है, ठीक है। नेक्स्ट 123 कोई काम का नहीं है। डिस्ट्रिक्ट का चेयरमैन कौन होता है प्रोटेक्शन काउंसिल का, तो कलेक्टर जो है होता है वो इसका चेयरमैन होता है, डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर, ठीक है। कौन सा मेथड जो है वो डिमांड फोरकास्टिंग का जिसके अंदर टाइम एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल के रूप में, ये अब अलग ही क्वेश्चन था। डिमांड फोरकास्टिंग चैप्टर जरूर दे रखा है, बट उसके अंदर इतना एडवांस लेवल पे क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछा गया है, जिसके अंदर ये statistical models, non statistical models, तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो फर्स्ट है, ट्रेंड प्रोजेक्ट मेथड, जिसके अंदर टाइम जो है वो एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है, बाकी जो क्वांटिटी डिमांडेड है उसको हम मेजर करते हैं as a dependent variable. Sunk cost का example, building plant and machinery. Sunk cost मतलब ऐसे खर्चे जो इररिलेवेंट है डिसीजन मेकिंग के अंदर। 127 प्रोडक्ट सर्विस कंपोजिट कॉस्टिंग किसके लिए काम आती है? कंपोजिट कॉस्टिंग मतलब जहां दो चीजें मिल जाती है, ठीक है, तो ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट के अंदर काम आती है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर पैसेंजर पर किलोमीटर जो रेट होती है, दो चीजें आती है, पर पैसेंजर पर किलोमीटर, ठीक है, तो इसको बोलते हैं क्या, कंपोजिट कॉस्टिंग। तो यहाँ मोटर कार दे रखा है, हालांकि यहाँ पब्लिक बस ट्रांसपोर्ट ऐसा कुछ नहीं है वर्ड, बट ये ऑप्शन जो है वो ठीक लग रहा है, ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट है।
अब ऑडिट का ऑब्जेक्टिव कौन सा नहीं है, ये तो आप जानते ही हो, फोर्थ, कंसल्टेंट थोड़ा ही होता है auditor. Next, measure of location और position of frequency distribution is called, ये स्टेटमेंट किसने दिया? तो ये ऑप्शन थर्ड जो है वो करेक्ट है। 130वां रेलेवेंट नहीं है। 131वां, इकोनॉमिक एनवायरनमेंट को कौन प्रभावित करता है? नेचुरल, ह्यूमन, सोशल, सारे के सारे, ठीक है। ये इंश्योरेंस प्रीमियम जो है पे किया तो इसकी एंट्री जो है ऑप्शन करेक्ट, प्रीमियम, ठीक है, एंट्री जो है ये करेक्ट है, prepaid insurance to insurance premium, ठीक है। नेक्स्ट 133 काम का नहीं है। 134 आत्मनिर्भर भारत पैकेज कब शुरू हुआ? तो मई 2020 में आपको पता है कोरोना आया था, उस टाइम पे शुरू हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट, करेक्ट पेयर कौन सा है? तो प्राइवेट कंपनी में दो चाहिए, ठीक है, ये तो बिल्कुल श्योर है, कोई दिक्कत ही नहीं है। नेक्स्ट, कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए मिनिमम कितने चाहिए? तो ये तो यही पता चल गया, कोऑपरेटिव सोसाइटी में 20 तो सही नहीं है क्योंकि यहाँ 20 दे रखा है, तो पीछे कितने बचे? 10, 10 जो है वो करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। क्या कहेंगे जब movement of economies of world toward unrestricted cross border movement, cross border movement का मतलब एक दुनिया के अंदर जो अलग अलग देश हैं उनके बीच में जो आपस में ट्रांजेक्शन हो रहे हैं, क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट, वो उनके ऊपर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं हो, लेबर, कैपिटल सब फ्रीली गुड्स सर्विस आदान प्रदान हो, तो इसको क्या बोलते हैं? ग्लोबलाइजेशन बोलते हैं, वैश्वीकरण। हालांकि इंटरनेशनल ट्रेड भी थोड़ा मिलता जुलता टर्म है, लिबरलाइजेशन भी उससे रिलेटेड है, तो उस हिसाब से ऑल ऑफ द अबव के भी कुछ चांसेस बनते हैं, ठीक है। बट मुझे जो है सबसे सूटेबल ग्लोबलाइजेशन लग रहा है, ये आप देख सकते हो तीसरा या चौथा क्वेश्चन। अगर आपने कोई और ऑप्शन लगाया तो, अगर आपने ग्लोबलाइजेशन लगाया तो आप निश्चिंत रहिए, वो तो सबसे सटीक आंसर है। फिर इकोनॉमिक ग्रोथ के अंदर सोशल फैक्टर कौन सा है? तो देखिए इन्फ्लेशन इकोनॉमिक फैक्टर है, कॉस्ट इकोनॉमिक फैक्टर है, प्राइस इकोनॉमिक फैक्टर है, कास्ट सिस्टम कोई इकोनॉमिक फैक्टर नहीं है, सोशल फैक्टर है, ठीक है। डब्ल्यूटीओ किसकी जगह लेके आया? जीएटीटी, ये तो कई बार बता चुके हैं, general agreement on trade and tariff की जगह क्या आया? डब्ल्यूटीओ। ये पार्टनरशिप का है, इसमें ट्वेंटी थाउजेंड जो है वो क्या है, value of, find the value of firm's goodwill. अच्छा एक मिनट, सॉरी, हाँ जी सही है, ट्वेंटी थाउजेंड ही सही है, एटी थाउजेंड वो टोटल बनती है, सिक्सटी थाउजेंड के हिसाब से वो लाया है, ट्वेंटी थाउजेंड एक्स्ट्रा है, तो बीस हज़ार करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। इसका ऑप्शन जो है इंडिपेंडेंट इवेंट होगा 141 का। 142 का मटेरियल ऑफ नॉमिनल वैल्यू, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है कि प्राइमरी पैकिंग भी डायरेक्ट मटेरियल होता है, स्पेसिफिक मटेरियल किसी प्रोडक्ट के लिए, बेसिक रॉ मटेरियल भी क्या होता है, डायरेक्ट मटेरियल होता है।
ठीक है, तो जो मटेरियल ऑफ नॉमिनल वैल्यू है उसको हमने क्या है ऑप्शन में चूज किया है एज ए जो डायरेक्ट मटेरियल में नहीं है, तो करेक्ट ऑप्शन आपका थर्ड है। ठीक है, इसमें मुझे थोड़ा सा डाउट है पर्सनली, हालांकि ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है। स्पैन ऑफ कंट्रोल किसने दिया ये, ठीक है, ये करीब छठा या सातवां क्वेश्चन होगा जो ऐसे स्टेटमेंट बेस्ड पूछा है। प्रमोशन मिक्स का क्या एलिमेंट नहीं है, तो ब्रांडिंग जो है वो इसका एलिमेंट नहीं है। डेट इक्विटी रेशियो है, तो बोनस शेयर इश्यू करने से क्या कोई फर्क पड़ेगा? बोनस शेयर इश्यू के बाद में डेट और इक्विटी का क्या रेशियो जो है वो चेंज होगा, बताइए? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? रिजर्व से पैसा निकालोगे, बोनस जो है वो कहाँ से दिया जाता है? रिजर्व में से दिया जाता है, और वो कैपिटल का पार्ट बन जाएगा, तो ओवरऑल कैपिटल तो उतनी रही, कैपिटल के अंदर रिजर्व भी शामिल होता है। ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स किसके द्वारा चुने जाते हैं? शेयर होल्डर्स के द्वारा, तो करेक्ट ऑप्शन जो है वो तीसरा है। ठीक है, फिस्कल पॉलिसी कौन बनाता है भारत के अंदर? सिंपल सी बात है, ministry of finance, government of India. SEBI का कोई लेना देना नहीं है, आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी बनाती है, नाबार्ड का इसमें कोई रोल नहीं है, तो करेक्ट ऑप्शन जो है वो तीसरा जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। पब्लिक सेक्टर बैंक कौन है? एसबीआई। ये तो क्या क्वेश्चन हुआ, 49 कोई काम का नहीं है। और सोल प्रोप्राइटरशिप के अंदर क्या होता है बताओ, क्या नहीं होता है? तो लिमिटेड लाइबिलिटी नहीं होती है, सेपरेट उसका एग्जिस्टेंस नहीं होता है जैसे कंपनी में होता है, तो therefore fourth is the correct. तो ये मैंने आपको सारे 150 के में से जो करीब 130 क्वेश्चन जो अपने कॉमर्स के थे वो सारे बता दिए। करीब तीन क्वेश्चन हैं जिनके अंदर थोड़ा सा आपको डाउट हो सकता है, कुछ आपका दूसरा व्यू हो सकता है, तो समय की कमी की वजह से मैं भी उनके ऊपर ज़्यादा रिसर्च नहीं कर पाया। जैसे वैसे ये सही है जो मैंने लगाए हैं, फिर भी दो तीन क्वेश्चन हो सकते हैं ऐसे जिसके अंदर एक से ज़्यादा ऑप्शन जो है वो आपको ठीक लगता है। बाकी देखिए लाइफ है, जीवन जो है ना, नौकरी सब कुछ नहीं है, बिल्कुल इस चीज़ को दिमाग के अंदर बिठा लीजिए। आपकी योग्यता, आपकी कैलिबर और आपका आत्मविश्वास अगर आपके पास है तो आप किसी भी फील्ड के अंदर, किसी भी छोटे से छोटे काम के अंदर, किसी भी क्षेत्र के अंदर जो है आप बेहतरीन से बेहतरीन कार्य करके दिखा सकते हैं। ये सिर्फ एक माध्यम है जीवन को सफल बनाने के लिए लिया गया एक छोटा सा कदम है, यही सब कुछ नहीं है। इससे दस दूसरे कदम आपको और उठाने पड़ेंगे। ठीक है, तो एग्जाम जैसा भी हुआ हो, अब वो चीज़ें चेंज नहीं हो सकती, ये दिमाग के अंदर ज़रूर रखें और अपना आत्मविश्वास नहीं खोए। जिस दिन आप आत्मविश्वास खो दोगे जीवन के अंदर कुछ नहीं बचेगा। चलिए, थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद। मैं उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद।